सीबीएसई के बाद अब यूपी बोर्ड ने भी 12वीं की परीक्षा को रद्द कर दिया है और सभी छात्रों को अगले साल के लिए प्रमोट किए जाने का ऐलान किया है। यूपी बोर्ड के 100 साल के इतिहास में ये पहला मौका है जब हाई स्कूल और इंटरमीडिएट दोनों ही परीक्षाओं को रद्द कर दिया गया है। साथ ही साथ ये भी पहली बार हो रहा है जब इम्तिहान में आवेदन करने वाले सभी छात्र प्रमोट कर दिए जा रहे हैं, सभी छात्र पास हो जाएंगे, कोई भी छात्र फेल नहीं होगा। ये फैसला इसलिए लेना पड़ा क्योंकि कोरोना की महामारी अभी खत्म नहीं हुई है, खतरा ज़रूर कम हो गया है लेकिन जो महामारी है वो लगातार पांव पसारे हुए है। ऐसे में एक तरफ परीक्षा थी, दूसरी तरफ छात्रों की सुरक्षा थी, लिहाजा सरकार ने छात्रों की सुरक्षा का फैसला किया है और इस वक्त इस पर जो फैसला लिया गया है, इस पर जो छात्र हैं, जो टीचर्स हैं, जो अभिभावक हैं, उनकी क्या प्रतिक्रिया है, वो क्या सोचते हैं इस बारे में। हम मौजूद हैं Prayagraj के रानी रेवती देवी स्कूल में। हमारे साथ तमाम स्टूडेंट्स भी हैं जो 12वीं क्लास के हैं, टीचर भी हैं, पेरेंट्स भी हैं। हम बारी-बारी से सभी से बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं। बताइए, जो सरकार ने फैसला लिया है उस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
सरकार ने फैसला महामारी को देखते हुए लिया है, ये हालांकि बहुत अच्छा निर्णय है हम लोगों के दृष्टिकोण से, लेकिन हाँ कहीं ना कहीं हम लोगों का भी लॉस होगा। हम लोग मेरिट में आना चाहते थे, काफ़ी सपने थे कि हाँ मेरिट में आएँ और कहीं ना कहीं वो हमारे हाथ से निकल गया। लेकिन आपने जैसा कि बताया कि इम्प्रूवमेंट वाला भी होगा कि आप अगर संतुष्ट नहीं तो इम्प्रूवमेंट दे सकते हैं, तो कहीं ना कहीं इम्प्रूवमेंट के लिए हम लोग प्रयास करेंगे और बेहतर करने का।
बिल्कुल इम्प्रूवमेंट के लिए प्रयास करेंगे, लेकिन इस बार तो मेरिट जारी नहीं होगी, तो मेरिट से तो आप कम से कम वंचित रह जाएंगे। आप बताइए कि आप सरकार के सामने दो विकल्प थे, एक तो परीक्षा था, दूसरा सुरक्षा था। सरकार ने आपकी सुरक्षा को चुना है, आपको मानते हैं कि ठीक है?
जी, सरकार का ये चुनना सही है। उनका ये चुनना इसलिए सही है क्योंकि कोरोना के चलते वो जो देख रहे हैं, ये कोरोना बहुत तेज़ी से हम लोग पे प्रभावी पड़ रहा है। तो कोरोना के चलते हमने जो परीक्षा दी है उसका टेंथ और इलेवेंथ का मार्क्स मार्क्स जो रहेगा जोड़ के उन्होंने यह परिणाम सही लिया है।
मतलब जो सरकार ने फैसला लिया है आप उससे पूरी तरह संतुष्ट हैं। आप बताइए कि सरकार के इस फैसले से आप क्यों पूरी तरह संतुष्ट नहीं हैं, आप क्या चाहते थे, आपको नुकसान किस तरह का हो रहा है?
जी हमसे हम हमें इससे इस तरह का नुकसान है क्योंकि हमें अगर इससे हमारी अच्छी मेरिट बनती तो हमें क्या कहते हैं कंपटीशन एग्ज़ामों में काफ़ी फ़ायदा होता, क्योंकि आगे कुछ कुछ एग्ज़ामों में मेरिट के आधार पर चयन होता है, तो इस बार मेरिट जारी नहीं होगी तो हमारे लोग का पुराने नंबर के हिसाब से इस बार भी नंबर मिलेगा। और।
तो निश्चित तौर पर इनके जैसे तमाम ऐसे बच्चे हैं, तमाम ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने इस बार ज़्यादा मेहनत की थी और उन्हें लगता था कि इस बार टेंथ और एलेवेंथ के मुकाबले ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे और उनके भविष्य में काम आएंगे। बहरहाल सरकार का जो फैसला था उसके तहत अब ये इम्प्रूवमेंट परीक्षा ज़रूर दे सकते हैं। कुछ छात्राएं भी हैं, उनसे भी बात करते हैं। बताइए, आपकी किस तरह साल भर तैयारी की थी और क्या उम्मीद थी आपको, तो आपको इस फैसले से फ़ायदा होगा या नुकसान होगा?
इस फैसले से तो हमें तो फ़ायदा है क्योंकि लॉकडाउन की वजह से ढंग से पढ़ाई नहीं हो पाई। इस वजह से यह फैसला सही है।
तो बिल्कुल तमाम ऐसे भी बच्चे हैं जिनके ऊपर कोविड का प्रेशर था, महामारी से भयभीत थे और वो ठीक से पढ़ाई नहीं कर पाए। हमारे साथ टीचर भी हैं विद्यालय के, उनसे बात कर लेते हैं। बताइए, आप ये दावा कर रहे हैं कि आपने बच्चों को बहुत अच्छी तैयारी कराई थी, ज़्यादा नंबर आते इस बार, तो इससे तो बच्चों का नुकसान हुआ है।
जी, ये तो निश्चित है कि कुछ परसेंटेज का बच्चों का नुकसान हुआ है, लेकिन जिन बच्चों का मुझे लगेगा कि नहीं इनका नुकसान हुआ, उनसे मैं आग्रह करूँगा इम्प्रूवमेंट एग्ज़ाम दें और दे करके अपना रिजल्ट बेहतर से बेहतर कर सकें। इम्प्रूवमेंट में नंबर बढ़ने के अलावा कोई दूसरा ऑप्शन रहता नहीं है, इसलिए बच्चों बच्चे कोशिश करके जब भी सरकार चाहेगी इस परीक्षा को करा सकती है, बच्चे उस परीक्षा में भाग लेकर के अपना भविष्य अपना परसेंटेज अच्छा बना सकते हैं।
आपको क्या लगता है कि इससे बच्चों का फायदा होगा या नुकसान होगा?
सर, कुछ बच्चों का तो नुकसान हो रहा है। वो नुकसान होने वाले बच्चे, जिन बच्चों का नुकसान हो रहा है उनकी संख्या पाँच से दस परसेंट है, लेकिन एक बहुत बड़ी संख्या के बच्चों का फ़ायदा हो रहा। ओवरऑल यदि हम बात करें यूपी बोर्ड में, तो यूपी बोर्ड में अभी तक का जो रिजल्ट रहता था 80-85 परसेंट के आसपास रिजल्ट रहता था, तो कम से कम जो 20 परसेंट के आसपास।
बिल्कुल समझा जा सकता है कि नंबरों का नुकसान भले ही हो सकता है, लेकिन कम से कम जिंदगी सुरक्षित रहेगी, ये एक बड़ा फैसला है। आप बताइए, आप अभिभावक हैं, आपके बच्चे इस बार बोर्ड का एग्जाम देते, जो सरकार का फैसला है, लगता है कि ये सही फैसला है? बच्चों की सुरक्षा करना, उनका जीवन बचाना ज़्यादा ज़रूरी था?
एक प्रकार के देखा जाए सरकार फैसला ठीक है, मगर जो हिसाब से बच्चे मेहनत कर रहे हैं उस हिसाब से तो मेरिट में नहीं आ पाएँगे। और दोनों मिलाएँगे तो हाई स्कूल के मेरिट लेंगे तो इंटर के मेरिट तो दो तीन परसेंट का अंतर रहेगा। बाकी अब अगर वो नहीं संतुष्ट है दोबारा जो आप बताए पेपर देंगे उसमें अपन नंबर बढ़वा सकते हैं। और मेरिट हिसाब देखा जाएगा तो मेरिट हिसाब उनको कहीं चयन होगा तो उस हिसाब से वो मेरिट नहीं बन पाएगी।
बिल्कुल कहीं ना कहीं जो स्टूडेंट्स हैं, जो उनके अभिभावक हैं, उनके मन में दुविधा भी है, कई सवाल भी हैं। आप बताइए, आप क्या सोचते हैं इस फैसले पर?
यह फैसला बहुत सही है सरकार का। बच्चों को स्वास्थ्य को देखते हुए सरकार का फैसला बहुत बढ़िया रहा और आगे भी बच्चों को स्वास्थ्य की निगरानी की जाए और उन्हें सुरक्षित रखा जाए।
बिल्कुल, आप तो स्टूडेंट हैं, आप बताइए कि आपको लगता है कि आपका नुकसान हो रहा है या फ़ायदा हो रहा है? कितने परसेंट आपके मार्क्स आएंगे अब टेंथ और इलेवेंथ को मिला लिए जाएं तो?
टेंथ और इलेवंथ को मिलाकर एट्टी फाइव परसेंट आ जाएँगे। और स्वास्थ्य को देखते हुए तो ठीक ही सरकार ने फैसला लिया है।
तो बिल्कुल साफ तौर पर कहा जा सकता है कि जो सरकार ने आज फैसला लिया है बोर्ड के इम्तिहान को रद्द करने को लेकर, उसे चाहे स्टूडेंट्स हों, चाहे टीचर्स हों, चाहे पेरेंट्स हों, सभी ने मिलीजुली प्रतिक्रिया जताई है। कुछ स्टूडेंट्स इससे निराश ज़रूर हैं, उनका कहना है कि उन्होंने इस बार ज़्यादा मेहनत की थी, उन्हें ज़्यादा अच्छे नंबर आने की उम्मीद थी, लेकिन फिर भी चूँकि ज़िंदगी को बचाना ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए सरकार ने जो फैसला किया है वो उनके सिर आंखों पर है। वो इस फैसले का स्वागत करते हैं, क्योंकि ज़िंदगी में इम्तिहान देने के मौके बहुत मिलेंगे, लेकिन ज़िंदगी को खतरे में कतई नहीं डाला जा सकता। कैमरामैन रोहित श्रीवास्तव के साथ मोहम्मद मोइन, ABP Ganga, Prayagraj.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।